सल्मान खान से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है सल्मान खान की जमानत याचिका का फैसला आज नहीं बलकी कल सुनाया जाएगा जी हाँ कल राज से ही ये अनुमान लगाया जा रहा था कि सल्मान को आज बेल मिल सकती है लेकिन ऐसा नहीं है सल्मान को एक दिन और यानि आज का पूरा दिन गुजारना होगा जोदपुर जेल में लेकिन कुछ वक्त पहले ही ये फैसला आया कि सल्मान की बेल को लेकर जो भी सुनवाई थी वो आज नहीं बल्कीकल होगी जिसका साफ साफ मतलब है कि सलमान को आज का पूरा दिन जेल में गुजारना होगा कल दुपैर सलमान को जोदपुर सेशन कोट ने काला हिरन शिकार मामले में 5 साल की सजा सुनाई थी और साथ ही साथ 10,000 का जुर्माना भी लगाया था कल दुरन सजा सुनाने के बाद सलमान को सेंट्रल जेल ले जाया गया सूत्रों के अनुसार सलमान पूरी दाद जेल में जागे हुए थे और उन्होंने ठीक से कुछ भी नहीं खाया था टेंशन में आने के वजह से उनका ब्लड प्रेशर भी बढ़ गया था लेकिन 6 एपरिल के सुभा कुछ अच्छी कबर देगी इस उमीद में सभी फैंस और बॉलिवुड इंतजार कर रहा था लेकिन अब ये साफ साफ जाहिर कर दिया गया है कि सलमान खान को आज बेल नहीं मिलेगी हमारे आज किस वीडियो में बस इतना ही बॉलिवुड की लिटिस न्यूस और गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब सलमान खान से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है सलमान खान की जमान त्याचिका का फैसला आज नहीं बलकी कल सुनाया जाएगा जी हाँ कल राज से ही ये नुमान लगाया जा रहा था कि सलमान को आज बेल मिल सकती है लेकिन ऐसा नहीं है सलमान को एक दिन और यानि आज का पूरा दिन गुजारना होगा जोदपूर जेल में कुछ वक्त पहले ही यह फैसला आया कि सल्मान के बेल कुले कर जो भी सुनवाई थी वो आज नहीं बलकिकल होगी जिसका साफ साफ मतलब है कि सल्मान को आज का पूरा दिन जेल में गुजारना होगा कल दुपेढ सिलमान को जोदफूर सेशिन कोट ने काला हिरन शिकार मामले में पात साल की सजा सुनाई थी और साथ ही साथ दस हजार का जुर्माना भी लगाया था कल दुरन सजा सुनाने के बाद सिलमान को सेंटरल जेल ले जाया गया सूत्रों के अनुसार सलमान पूरी राथ जेल में जागे हुए थे और उन्होंने ठीक से कुछ भी नहीं खाया था टेंशिन में आने के वजह से उनका ब्लड प्रेशर भी बढ़ गया था बॉलिवुड की लिटिस नूस और गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब